दुनिया के पांच सबसे खतरनाक जानवर। दोस्तों, हमारी पृथ्वी पर कई तरह के जानवर पाए जाते हैं। कुछ सामान्य होते हैं तो कुछ खतरनाक, कुछ प्यारे होते हैं तो कई विषैले। कुछ मनुष्य के दोस्त होते हैं तो कुछ दुश्मन। और आज इन्हीं दुश्मन जानवरों के बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ जो इंसानों की जान आसानी से ले सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, PRAJAPATI ZOOLOGY में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी दबा दें और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर दीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले नंबर पे है poison dart frog. इस छोटे से मेंढक में सौ अलग-अलग तरह के पॉइजन सिस्टम होते हैं। ये बहुत छोटे और बहुत खतरनाक भी हैं। आमतौर पर इनका वजन दो ग्राम और लंबाई बीस से चालीस मिलीमीटर होती है, लेकिन कुछ रेयर चांसेस में यह साठ और अस्सी मिलीमीटर लंबे भी हो सकते हैं। ये मेंढक शाखाओं और पत्तियों पर पाए जाते हैं। यह छोटा सा जीव अपने रंग की वजह से बहुत खूबसूरत दिखाई देता है, लेकिन मैं आपको बताना चाहती हूँ कि इनका जहर कोबरा के जहर से भी ज़्यादा खतरनाक होता है, जिसे बेट्राचोटोजोइन के नाम से जाना जाता है, जिससे मनुष्य की धड़कन बीस मिनट में बंद हो जाती है। यह Brazil, Colombia, Peru, Panama, Costa Rica और कई अन्य देशों में पाए जाते हैं। यह ज़्यादातर tropical forest, mountain, savanna, river bank और झील के किनारों पर देखे जा सकते हैं। तो दूसरे नंबर पे है African Buffalo. यह जानवर अपने ताकतवर सींगों की वजह से बहुत खतरनाक है और यह अपने दूसरे नाम ब्लैक डेथ से भी मशहूर है। यह अफ्रीका का सबसे खतरनाक और निर्दयी जानवर है। वजन में ये नौ सौ किलोग्राम के हो सकते हैं और इनकी लंबाई ढाई मीटर तक हो सकती है। African Buffalo शाकाहारी होते हैं, लेकिन यह मनुष्य को बुरी तरह नुकसान पहुंचा सकते हैं। इसी वजह से टूरिस्ट और शिकारियों को इन जानवरों से बचकर रहना चाहिए, क्योंकि ये किसी भी तरह का खतरा महसूस होते ही तुरंत उस पर हमला कर देते हैं। और अगर आप भागने की कोशिश भी करें तो भी आप इनसे नहीं बच सकते, क्योंकि ये पचास किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकते हैं। और एक रिपोर्ट के मुताबिक African Buffalo किसी दूसरे चीज़ से ज़्यादा इंसानों पर हमला करते हैं।
तीसरे नंबर पे है Box JellyFish. Box JellyFish शायद समुद्र का सबसे खतरनाक मछली है। Box JellyFish के टेंटाकल्स तीन मीटर लंबे होते हैं और वजन दो किलो होता है। Box JellyFish को इनके बॉक्स जैसे आकार की वजह से आसानी से पहचाना जा सकता है। यह जेलीफिश फिलीपींस, वियतनाम और ऑस्ट्रेलियाई समुद्र के किनारों पर ज़्यादा देखी जाती है। हर साल सौ से ज़्यादा लोग Box JellyFish का शिकार भी बन जाते हैं। इनका जहर हृदय, त्वचा और नर्वस सिस्टम को केवल कुछ मिनटों में तबाह कर देता है, मतलब उसके काम करने की शक्ति को ख़त्म कर देता है। दोस्तों, अगर ये किसी मनुष्य पर हमला कर दे तो इसका दर्द इतना खतरनाक होता है कि वह इसके दर्द को सहन नहीं कर पाएगा और सही समय पर इलाज न मिलने से उसकी मौत भी हो सकती है। इसलिए अगर आप वेकेशन के दौरान इन जगहों पर जाते हैं तो इस जेलीफिश से बहुत ही ज़्यादा सावधान रहें। चौथे नंबर पे है Taipan. Taipan पृथ्वी पर पाए जाने वाला सबसे जहरीला सांप है, जो ऑस्ट्रेलिया के नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट कोस्ट में पाए जाते हैं। यह कोबरा और रैटन स्नेक से भी ज़्यादा खतरनाक होता है और इनके दांत तेरह मिलीमीटर लंबे होते हैं। अगर आपका सवाल है कि यह कितने खतरनाक हैं तो ये इतने खतरनाक हैं कि इनका जहर किसी भी मनुष्य को केवल 45 मिनट में मौत के नींद सुला सकता है। वैसे ये सब बिना कारण किसी मनुष्य पर हमला नहीं करते, लेकिन अगर इन्हें खतरा महसूस होता है तो ये तुरंत हमला कर देते हैं और इनका जहर ब्लड फ्लो को रोक देता है, मनुष्य को पैरालिसिस कर देता है। क्वींसलैंड, ऑस्ट्रेलिया में Taipan के काटने से दो में से एक मनुष्य की मृत्यु हो जाती है। तो पाँचवें नंबर पे है blue ringed octopus. Blue ring octopus tiny colours के नाम से भी मशहूर है। ये बहुत छोटे आकार और हल्के होते हैं। ये केवल 20 सेंटीमीटर के होते हैं और इनका वजन केवल 100 ग्राम होता है और अपने स्किन की वजह से यह देखने में काफ़ी अट्रैक्टिव लगते हैं, लेकिन ये बहुत विषैले होते हैं। इसका जहर तुरंत असर करता है और किसी को भी पैरालाइज कर सकता है। आप इसके विक्टिम को तभी बचा सकते हैं जब इसके काटने के तुरंत बाद उसे इलाज मिल सके। अगर जरा सी भी देर हुई तो मनुष्य की मृत्यु निश्चित है, क्योंकि इस ऑक्टोपस के जहर का कोई अंतिम तोड़ नहीं बना है। ये इंडोनेशिया, फिलीपींस और न्यू गिनी के समुद्री पानी में पाए जाते हैं। तो दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसी लगी आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।